बच्चों करोना मामारी से बचने के लिए हमें अपने मूँ को और नाक को मास्ट से ढखना उसके साथ अपने हातों को साफ रखना और दूसरे लोगों से 6 फीट की दूरी बनाए रखने के साथ साथ पौश्टिक भोजन खाना भी बहुत जरूरी है जिससे की हम ताकतवर रह और सभी बिमारियों से दूर रहें बच्चों आप इन कर्सिव एल्फाबेट को लिखना जानते हैं बच्चों आज मैं आपको कर्सिव क के बारे में बताऊंगी बच्चों यह कर्सिव क है बच्चों अब मैं आपको कुछ पिक्चर दिखाऊंगी जिनका नाप कर्सिव क से शुरू होता है जैसे कैंगरू, काइट यानी पतंग बच्चों अब मैं आपको शांपट पर कर्सिव क लिखना सिखाऊंगी बच्चों यह कर्सिव काै लिखाऊंगी कर्सिव क sz multip कापी लिख लूर लू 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 लूम कासीा on the same line turn right then touch the upper blue line now go in and move down slanting and make a tail like this बच्चो कर्सिव के नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है एक तिर्ची रेखा उपर वाली लाल रेखा तक बनाएं फिर लूप बनाते हुए सीधा नीचे वाली नीली रेखा तक आएं अब थोड़ा उपर जाएं और सीधे हाथ को मुड़ें उपर वाली नीली रेखा को छूने के बाद अंदर की ओर जाएं फिर एक तिर्ची रेखा नीचे की ओर बनाएं नीचे वाली नीली रेखा तक और उसके बाद एक इस तरीके से पूच बनाएं वा रुकें Children, Cursive K starts from the lower blue line. Move up while making a slanting line. Touch the upper red line. Make a loop like this. Come down straight and touch the lower blue line. Now move up and turn right. Touch the upper blue line. Go in and make a slanting line and make a tail like this and stop. बच्चों कर्सिफ के नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है, सबसे पहले एक तिर्ची रेखा उपर वाली लाल रेखा तक बनाएं, लूप बनाते हुए सीधा नीचे वाली नीली रेखा तक आएं, अब इसी रेखा पर थोड़ा उपर चलें और सीधे हाथ को मुड़ Children this is the sample work to be done in your four lined English notebook बच्चो यह आपके लिए कारे करने का नमूना है जो की आपने चार रेखाँ वाली English notebook में करना है Curcive key starts from the lower blue line Move up while making a slanting line Touch the upper red line Make a loop like this Come down straight and touch the lower blue line Move on the same line Turn right and touch the upper blue line Now go in and move down slanting and make a tail like this Curcive key नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है पहले एक तिर्ची रेखा उपर वाली लाल रेखा तक बनाएं फिर लूप बनाते हुए सीधा नीचे वाली नीली रेखा तक आएं अब इसी रेखा पर थोड़ा उपर जाएं सीधे हात को मुड़ें वा उपर वाली नीली रेखा को छूते हुए अंदर की ओर जाएं फिर तिर्ची रेखा बनाते हुए पूच बनाएं Children, Cursive K starts from the low the blue line moveου up while making a slanting line touch the upper red line make a loop like this come down straight and touch the lower blue line moveon the same line turn right and touch the upper blue line Now go in and move down slanting and make a tail like this कर्सिव के नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है पहले एक तिर्ची रेखा उपर वाली लाल रेखा तक बनाएं फिर लूप बनाते हुए सीधा नीचे वाली नीली रेखा तक आएं इसी रेखा पर थोड़ा उपर जाएं सीधे हाथ को मुड़ें वा उपर वाली नीली रेखा को छूते हुए अंदर की तरफ जाएं फिर तिर्ची रेखा बनाते हुए नीचे आएं वा पूझ बनाएं और रुकें Children, see how I am writing कर्सिव के बच्चों अब देखिए हम कर्सिव के कैसे लिखते हैं कर्सिव के लिखते वे आपने जरूर ध्यान रखना है कि इसका जो आप उपर लूप बनाते हैं वह पतला हो, बहुत मोटा ना हो देखिए अब एक और बार कर्सिव के लिख रहे हैं Children, I hope the formation of कर्सिव के is clear to you बच्चों मैं आशा करती हूँ कि आपको कर्सिव के लिखने की formation अच्छे से समझ आ गई है Children, this is the way you have to complete the writing of कर्सिव के बच्चों, इस तरीके से आपने कर्सिव के लिखने का कार्य पूरा करना है और यह ध्यान रखना है कि कर्सिव के में भी यहाँ gap होता है, जगें होती है That's all for today children, thank you, bye bye